Hello everyone, welcome back to my channel motivational guru 1111। दोस्तों, जीवन में अगर हम कोई काम कर रहे हैं और उसमें सफल नहीं हो रहे हैं, बार बार फेल हो जा रहे हैं, तो आप उससे कभी छोड़े नहीं, उसको करते रहे। अगर आपको लगता है कि हम फेल हो रहे हैं, अब नहीं हो पाएगा हमसे, बहुत बार ट्राई कर चुके हैं फिर भी फेल हो जा रहे हैं, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप तब तक उम्मीद ना छोड़े जब तक आप सफल ना हो जाए। आप तब तक काम करना ना छोड़े जब तक आप सफल ना हो जाए। एक बार की बात है, एक राजा के दरबार में एक विदेशी आया और उसने राजा को एक बहुत ही सुंदर पत्थर दिया। राजा ने उस पत्थर को अपने महामंत्री को देकर बोले कि इस पत्थर से भगवान विष्णु जी का सुंदर मूर्ति बनवा कर लाइए। महामंत्री जी उस पत्थर को लेकर अपने राज्य के सबसे बड़े मूर्तिकार के पास गए और उस मूर्तिकार से बोले कि तुम इस पत्थर से विष्णु भगवान की मूर्ति बनाओ, अगर ऐसा कर देते हो तो तुम्हें 50 स्वर्ण मुद्राएं दी जाएंगी। वह मूर्तिकार छेनी हथौड़ी लेकर काटने के लिए बैठ गया। एक बार हथौड़ा मारा, पत्थर नहीं कटा। दो बार किया, नहीं कटा। इस तरह से करके वो 50 बार ट्राई किया, लेकिन पत्थर कटा ही नहीं। बाद में वो निराश हो गया। फिर लास्ट में जैसे ही हथौड़ा उठाया मारने के लिए, तो उसके मन में एक विचार आया कि हमने 50 बार इसको काटने की कोशिश की लेकिन ये नहीं कटा, तो अब क्या कटेगा। और यह सोच के उसने छोड़ दिया और मंत्री जी से बोला कि यह पत्थर अच्छा नहीं है और अब इससे मूर्ति नहीं बन सकता। मंत्री जी उसे लेकर चल दिए, लेकिन मंत्री जी राजा के पास नहीं जा सकते थे क्योंकि राजा का सख्त आदेश था कि उससे मूर्ति बनाया जाए। यह सोच के वो गांव के एक छोटे मूर्तिकार के पास पहुंचे और उस मूर्तिकार के पास जाकर बोले कि अगर इस पत्थर से तुम भगवान विष्णु का मूर्ति बना देते हो तो तुम्हें 50 स्वर्ण मुद्राएं दी जाएंगी। यह सुनकर वह मूर्तिकार बनाने के लिए तैयार हो गया और जैसे ही उसने पहला वार किया उस पत्थर पे, पत्थर कट गया और फिर उसने मूर्ति बना दी। तब मंत्री जी सोच रहे थे कि अगर एक बार वो मूर्तिकार ट्राई किया होता तो आज ये 50 स्वर्ण मुद्राएं उसे ही मिला होता। तो दोस्तों, इस कहानी से यही सीख मिलती है कि अगर हम बार बार फेल हो रहे हैं तो उस काम को ना छोड़े, उम्मीद ना छोड़े, ट्राई करते रहे और तब तक ट्राई करते रहे जब तक हम सफल ना हो जाते हैं, चाहे हमें कितना भी ट्राई करना पड़े।